हेलो दोस्तों, मैं हूं N I A B M S का स्टूडेंट और my youtube channel medico adda पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस video में मैं एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करने वाला हूं। तो जितने भी स्टूडेंट Neet ug counselling 2020 में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन स्टूडेंट के लिए गुड न्यूज़ है कि government M B B S and B D S seats के लिए Stray vacancy जो राउंड है वो कंडक्ट हो रहा है। उसके लिए mcc ने schedule and seat matrix जो है वो रिलीज़ कर दिया गया है। और इस video में इसी बारे में हम बात करने वाले हैं कि Stray vacancy round में कौन-कौन से जो रूल्स है वो आपको फॉलो करने हैं और इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट है जो एलिजिबल होंगे। ओके दोस्तों, Stray vacancy जो राउंड है वो ऑफलाइन होगा या फिर ऑनलाइन होगा और न्यू कैंडिडेट जो है वो इसके लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है और इसमें कितनी जो सीट्स है वो वैकेंट है। ओके दोस्तों, तो इन सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखें। ओके दोस्तों, तो video को स्टार्ट करते हैं बिना देर के, video के एंड तक बने रहे। हेलो दोस्तों, तो आज जो है mcc ने Stray vacancy round की seat matrix जो है वो रिलीज़ कर दी गई है और उसी seat matrix के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं कि टोटल कितनी जो सीट्स है वो वैकेंट है Stray vacancy round में और इसमें कौन-कौन से जो कैंडिडेट है वो एलिजिबल हैं, क्या न्यू कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है और इसके लिए न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा या फिर नहीं। तो इन्हीं सभी के बारे में इस video में हम बात करने वाले हैं, इसलिए video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें। ओके दोस्तों, तो ये देख सकते हो नोटिस जो है वो 1/1/2021 का नोटिस है, जो Stray vacancy round से, राउंड से रिलेटेड नोटिस है। ओके दोस्तों, तो इसमें पहला पॉइंट यहाँ पर दे रखा है कि जो Stray vacancy round है वो ऑफलाइन मोड में होगा ओनली। ओके दोस्तों, तो ये ऑनलाइन में नहीं होगा, ये ऑफलाइन होगा। ओके, यहाँ पर दे रखा है क्लियर। ओके दोस्तों, आ, दूसरा पॉइंट दे रखा है must confirm the eligibility condition. जितनी भी एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो फुलफिल होना चाहिए, तभी जाके आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। ओके दोस्तों, आ, उसके बाद में यहाँ दे रखा है फिफ्थ पॉइंट जो दे रखा है वो दे रखा है रूल्स और गाइडलाइंस जो है फॉर Stray vacancy round के लिए वो mcc की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा। वहाँ से इसके रूल्स और गाइडलाइंस को एक बार डाउनलोड करके आप देख लेना कि इसके रूल्स और, रूल्स और गाइडलाइंस क्या है। ओके दोस्तों, और mcc जो पोर्टल है वो ओपन होगा 4 जनवरी से 6 जनवरी के बीच में, और जिस कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा है वो कैंडिडेट वहाँ पे जाके रजिस्ट्रेशन कर सकता है, और जिस कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन कर रखा है उसको रजिस्ट्रेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके दोस्तों, यहाँ पर दे रखा है सीधा सीधा not for already registered candidate. अब कौन-कौन से कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल है, तो यहाँ पर 7 पॉइंट दे रखा है कि not eligible for stray vacancy round. जिस कैंडिडेट को राउंड 1, राउंड 2 और मॉपअप राउंड में सीट अलॉट हो गई है वो कैंडिडेट जो है वो Stray vacancy round के लिए एलिजिबल नहीं है। ओके दोस्तों, दूसरा पॉइंट दे रखा है not registered candidate, तो जो रजिस्ट्रेशन नहीं कराएगा वो भी कैंडिडेट जो है वो एलिजिबल नहीं होगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कौन कौन सी जो कैंडिडेट है वो एलिजिबल होंगे और कौन कौन से जो कैंडिडेट है वो नॉट एलिजिबल है। ओके दोस्तों, तो जिस कैंडिडेट को राउंड वन, राउंड टू और मॉपअप राउंड में सीट अलॉट हो गए तो वो कैंडिडेट जो है वो इस Stray vacancy के राउंड के लिए एलिजिबल नहीं है। आप देखते हैं कि कौन से कॉलेज जो है वो इस Stray vacancy round को कंडक्ट करवाती है। तो जितने भी M B B AIIMS seats हैं उसको एम्स दिल्ली जो है वो कंडक्ट करवाएगी और एक वी एम एम सी कंडक्ट करवाएगी और M M C, M A I D S, U C M S और एल एच एम एस इनकी जो सीट्स है उसको कंडक्ट करवाएगी Delhi university. A M U की सीट्स को तो ए एम यू कंडक्ट करवाएगी, बी एच यू को बी एच यू ही कंडक्ट करवाएगी। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप देख सकते हो। और, और डीम्ड यूनिवर्सिटी है तो जिस भी डीम्ड यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना है और उस डीम्ड यूनिवर्सिटी में जाके आपको काउंसलिंग करवानी है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप देख सकते हो। आप देखते हैं इसकी सीट मैट्रिक्स कि इसमें कितनी जो सीट्स है वो वैकेंट हो और कौन-कौन सी कॉलेज में कितनी सीट जो है वो वैकेंट है। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आप देख सकते हो ये इसकी सीट मैट्रिक्स है। आ, तो ए एम यू जो है इसमें B D S general category की दो सीट है, यहाँ पर आप देख सकते हो। डीम्ड यूनिवर्सिटी जैन माइनॉरिटी कोटा से इसमें बी डी एस जनरल की अट्ठारह सीट वैकेंट है। और डीम्ड यूनिवर्सिटी यहाँ पर मैनेजमेंट एंड पेड सीट के लिए, मैनेजमेंट एंड पेड सीट के लिए जो है यहाँ पर आप देख सकते हो इस कॉलेज में M B B S general category में दस सीट है, इसमें M B B S general P W D के लिए दो सीट है, बी डी एस जनरल के लिए उनतीस सीट है, बी डी एस जनरल के लिए तीस पचास सीट है और यहाँ पर बी डी एस जनरल के लिए फिफ्टी फाइव सीट है, एम बी बी एस जनरल के लिए सोलह सीट है, एम बी बी एस जनरल के लिए पच पाँच सीट है, बी डी एस जनरल के लिए दस सीट है, एम बी बी एस जनरल के लिए एक सीट है, एम बी बी एस जनरल के लिए तीन सीट है, बी डी एस जनरल के लिए अड़तालीस सीट है, एम बी बी एस जनरल के लिए थ्री सीट है। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि कौन सी कॉलेज में कितनी जो सीट्स है वो वैकेंट है। यहाँ पर भी ये पूरी की पूरी डीम्ड ही है और management and paid seat quota है। और यहाँ पर देख सकते हो बी डी एस जनरल यहाँ पर फोर्टी सेवन सीट्स वैकेंट है। तो यहाँ पर कितनी सीट्स जो हैं वो वैकेंट है उसको एक बार आप अच्छे से देख लेना। ओके दोस्तों, ये पूरी की पूरी डीम्ड यूनिवर्सिटी है और जो कोटा है वो मैनेजमेंट एंड पेड सीट वाला कोटा है। ओके दोस्तों, तो ये पूरी की पूरी डीम्ड यूनिवर्सिटी है। यहाँ पर आप देख सकते हो कौन से कॉलेज में कितनी सीट है, यहाँ पर पूरी डिटेल दे रखी है और उसको एक बार आप डाउनलोड करके अच्छे से देख लेना। इसका जो pdf फाइल का लिंक है वो मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है या फिर इसकी mcc की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर भी ये डीम्ड यूनिवर्सिटी है, लेकिन यहाँ पर जो कोटा है वो एन आर आई सीट्स का कोटा है। तो यहाँ पर जैसे कि इस कॉलेज में दे रखी है एम बी बी एस की जनरल के लिए आठ सीट है, यहाँ पर एम बी बी एस जनरल के लिए तेईस सीट है, बी डी एस जनरल के लिए चौदह सीट है, एम बी बी एस जनरल में यहाँ थर्टी सेवन सीट है। एम बी बी एस जनरल के लिए यहाँ पर बीस सीट है। तो ओके दोस्तों, तो यहाँ से देख सकते हो कि कितनी जो सीट्स है वो वैकेंट है। ओके दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पर ये डीम्ड यूनिवर्सिटी, इसमें एन आई सीट दे रखी है। अब Delhi state D U internal, तो इसमें मौलाना आज़ाद जो है इसमें B D S O B C category के लिए चार सीट, मौलाना आज़ाद में बी डी एस जनरल के लिए चार सीट और B D S S C category में one seat, B D S S T category में वन सीट और M B B S O B C P W D में एक सीट। तो यहाँ से देख सकते हो कि कितनी जो सीट्स है वो वैकेंट है। ओके दोस्तों, ओपन सीट्स या एम्स की सीट देख सकते हो कि कौन सी कॉलेज में जो है वो कितनी सीट जो है वो वैकेंट है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर जो टोटल जो सीट्स जो वैकेंट है M B B S and B D S की मिलाकर वो है दो हज़ार चार सौ तिरसठ। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार चार सौ तिरसठ जो है टोटल सीट जो है वो वैकेंट है। ओके दोस्तों, तो आई होप ये video आपको पसंद आया होगा। यदि video पसंद आए तो video को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना, ताकि स्टूडेंट और स्टूडेंट को भी पता लग जाए कि Stray vacancy जो राउंड है वो शुरू होने वाला है। ओके दोस्तों, तो ये थी एक इम्पोर्टेंट अपडेट जो आपके साथ शेयर करना था। तो यदि हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऐसे ही मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलती रहेगी। ओके दोस्तों, तो आज की video में यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब जब तक के लिए thank you and good bye.